नमस्कार आप देख रहे हैं Zee News आपके साथ मैं हूँच शंदन सिंग इस वक्की बोड़ी ख़बर गुजरात के धंदुका शहर में किशन नाम के एक युवक की हत्या के केस में कारवाई हुई है गुजरात ATS ने दिल्ली से मौलाना कमर गनी नाम के वेक्ति को नौर्थ इस्ट दिल्ली इलाके से हिरास्त मिलिया है आपको बता दें के किशन नाम के युवक की हत्या 25 जन्वरी को बाइक पर आए दो लोगों ने कर दी थी इसकी वज़ा सोशल मीडिया पर एक अभधर पोस्ट को बताया जा रहा है जानकारी के मताबिक गिरफतार दो आरूपियों ने दिल्ली से हिरास्त मिलिये गए मौलाना कमर गनी का नाम लिया था शुरुवाती जांच के बाद इस मामले को गुजराथ एटियस को सौपा गया था और इस जांच में अब कनेक्शन दिल्ली तक जुड़ा मौलाना कमर गनी को गिरफतार किया गया है हिरासत में लिया गया है पूच्टाच की जा रही है मौलाना कमर गनी जो की काफी विवादित शक्स रहा है और हमारे साथ इस खबर पर जाद जानकारी के साथ एहमदाबाद से हमारे सायोगी मौलिक धमेचा जुड़ चुके है मौलिक गुजडाथ में मौर्डर का कनेक्शन दिल्ली से जुड़ा है क्या ही ये पूरा मामला क्या जानकारी मिल रही है विताक चंदन जिस तरीके से ये पूरा हत्या का मामला है पहले ऐसा देखा जा रहा था कि ये हत्या है किसी विवादित पोस्ट के कारण हुई थी पर अभी ये connection जो है पूरा कट्टरवादी पर चला गया है हाली में जिस तरीके से मामला सामने आया दो आरोपियों को पोलिस ने अरेस्ट किया तब तक सबीर चोपड़ा जो फाइरिंग करने वाला सक्स था उसकी पूस्ताच की गई बाद में एक मौलाना भी सामने आया जो मौलाना है वो एमदाबाद के जमालपूर इलाके में मौलाना की तोर पे फरज भी बज़ाता था पर जिसने ये मौलाना ने सबीर चोपड़ा को हथियार लेकर दिया साथ में कार्टीस भी दिये और ये फूरा इंतिजाम जिस प्रकार से कर्या दिया गया था तो पूरी ये तपास वहाँ सामने आई और तपास के बाद ये ऐसा भी खुला कि जो मौलाना थे वो कहीं कटरवादी पंथियों के साथ कनेक्शन जुड़ा हुआ था सबीर भी इस प्रकार कटरवादी पंथियों के कनेक्शन में जुड़ा हुआ था और आखिर ये तपास जो है गुजरात ATS को दी गई है अभी ATS ने दिल्ली इसके एक मौलाना जो कमर नभी उसको भी पकड़ा है देर रात तक उसको एमदाबाद लाया जाएगा और फिर तपास में क्या नया खुलासा होता है वो देखने रहा मौलेक ये भी बताया जा रहा है कि जिन लोगों ने हत्या की है वो लोग पहले भी माइंड वाश किये गए थे उनका ब्रेंड वाश किया गया था और जो मौलाना कमर गनी है इसी सिलसिले में उसे गिरफतार किया गया है क्योंकि वो कटरवाद के लिए ब्रेंड वाश कर रहा था पिछले कुछ समय से बिल्कुल मौलाना कमर भी है जो पहले से ही ये कटरवादियों की फेवर करता हुआ उसके लिए फंडिंग करता हुआ सामने आया है उसकी विवादी पोस्ट हो कितने भी सामने आये उनके खिलाफ यूपी में भी यूपी एडी जेक एक्ट है उसके खिलाफ भी 20 दिन हिरासत में रहकर आया है और फिर एक बार ये कटरवादी का पूरा मामला जो है वो एमदावाद में पर दिखा रहा है हाली की 2022 का जो इलेक्शन है वो इलेक्शन के बेस पर जो पूरा ये मामला है उसकी तरफ प्रेरित होता हुआ दिखाई दे रहा है मॉलेक इस पूरे मामले में अगर गिरफतारी की बात की जाए तो कितनी गिरफतारियां को मिला करके हो चुकी है पहले की बात करूँ तो जब दंगदू का पुलीस के हाथ में ये तपास थी तो जब फाइरिंग करने वाले और उसके साथ बाइक चलाने वाले दो सक्स की गिरबतारी की गई थी बाद में मौलाना जो जावरा वाला था उसकी भी गिरबतारी की गई और अभी माना जा रहा है कि जो कमर नभी है उसकी भी गिरबतारी करके तोटल अब तक ये केस में चार आरोपियों की पुलिस ने गिरबतारी की गई है और भी जहां जो की बाइक सवार लोगों ने हत्या कर दी और एक फेस्बुक पोस्ट को सोशल मीडिया पर पोस्ट को विवादित पोस्ट को इसकी वज़ा बताया गया लेकिन अब इसे अगर देखा जाए तो कहीं न कहीं एक पूरी साजिश नजर आती है एक पूरा का पूरा नेटवर्क जाम ना आया था तब दंदुका पूलिस में इस बारे में किसन भरवार के खिलाब एक फायर भी हुई थी और इसको जामिन पर भी मुक्त किया गया था पर बाद में जिस प्रकार से इसके हत्या की गई और रहत्या के बार पूरा तपास का दौरा चला और दौरा के बाद ये भी मामले आया कि ये कटरपंथी का पूरा नक्सा पहले से ही तयार किया गया था और इसी के खिलाब इसकी हत्या जान बूच कर की गई है अभी गुजरात ATS को इसके तपास सौपी गई है आने वाले दिनों में और बड़े खुला से होने की एक संभावना दिख रही है त आने वाले दिनों में बाहर आ सकता है जे चंदर हमारे साथ नीरज गौड भी जुड़ चुके हैं दिल्ली से नीरज मौलाना जो कमर गनी है इसके बारे में क्या जानकारी मिल रही है क्या प्रोफाइल है इसका इसके खिलाफ पहले भी यूए पिये के मामले दूसरे राज पहले दिल्ली के नों सी दिस्टिक्ट से वहां से जो की कमर गनी है उनको इग्रासत में पूस्टाज की जा रही है क्योंकि इससे थरीके से बताया जारा है कि इसमें जो की घुजरा एक आरूपी जिसका नम शबीर बताया है जब पुलिस ने उसे ग्रफतार किया उसे पू पुलिस काहिए कि जोनों को आमने सामने बठाकर कि उसे पूस्ताज की जा रही है आतरिकार पूरा प्रेंस क्या था लेकिन जिस सारीके से परदाया है कि जो शबीर है उसकी मुलाकाद मुम्मई में जो की घुमर गनी है उनसे भी हुई थी तेहना कि अगर आप देखेंगी कि अगर बात की जाए इन दोनों का चेहरा भी दिखा रहे है उन दोनों आरोपियों का जिन्होंने इस हत्याकरण को अंजाम दिया है मौलिक अगर बात की जाए इन दोनों शक्स की जो की इस हत्याकान में शामिल थे इनका क्या इतिहास रहा है क्या यह आपराधिक छवी के हैं या फिर सामान ये वेक्ति हैं जो लोगोंने इस हत्याकान को अंजान दिया है अब तक कि जिस प्रकार पुलिस की जाच हुई है इसमें बेजिकले इनके खिलाब पहले कहीं फायर दजिस्टन नहीं हुई कोई गुनाईत मानसिक्ता हैं की नहीं दीख रही परन्तु जिस प्रकार से पूस्ताच हुई आरोपियों की सब्बीर की और इम्तियास की तो इसमें ये चौकस सामने आया है कि जिस प्रकार उन लोगों ने पहले कहीं दिनों से इन लोगों को सर्च किया था सोशल मीडिया पे बिल्कुल एक्टिव थे और कटर पंथियों का पहले भी कही बार इन लोगों का भासन जो होता है वो कटरवादी की और के वो सुनते रहते थे और इसी टारगेट पर दोनों स्थानिक रहवासी है धंदुका के और यही लोगों को टारगेट बनाकर इसका हत्या की गया जे और फिलहाल अभी धंदुका में कानून विवस्ता के स्तिति क्या सामानिया बताए ये भी जा रहा है कि काफी वहाँ पर माहौल तनावपूर्ण है इस हत्याकांड की वज़े से चंदन बिल्कुल पहले तीन दिनों तक ये अलग-अलग इलाके में बंद की परिस्तिती थी पर अभी फिलाल माहौल जो है वो सांतिपूर्ण है और कई अमदावाद के अलग-अलग जिले है वहाँ जो समर्थन में आये हुए जिले है और साधी साथ कहीं छोटे बोड़े ग सकता है कि कहीं ना कहीं कट्रपंथी जो है वो इनकी अभी नहीं चलने वाली जे बिलकुल कट्रपंथियों ने दो युवकों को ब्रेंवाश किया और उन्होंने एक हत्याकान को अंजाम दिया है नीरज इस मामले में बहुत बड़ी अब जो चुनोती होगी पूरे इस ने प्रेंटरपंथ का ये नेटवर्क सिर्फ लोकलाइज नहीं है ये पैन इंडिया है पूरे देश में इसका नेटवर्क फैला हुआ है जब इन आरोपियों को गिरफतार किया जब उनसे पूस्त अची गई तो पता चला कि इसमें जो कि आरोपी शबीर है वो लगातार इनसे प्रभावित था और इसकी बुलकाट जो है बुम्मे के अंदर भी थी जो पूरा सीक्वेंस उसको जानने की कोशिश कर रही है उसकी के साथ मैं आपको बता हूँ इनको जब गिरफतार किया उस वक्त ये दिल्ली के नोग जो की डिस्टी के वहां पर मौदूद थे जहां पर दंगे होए थे उस जगा पर ये मौदूद थे वहां पर टीम पहु प्ताच पी जाएगी इस चवाद में इनका बियान लिये जाएगा अगर इन पर जो आरोफ प्रोस ही पाई जाते हैं तो उनकी ग्रफतारी भी संभव है जी नीराजय लेकिन इसके साथ साथ बड़ा सवाल ये उड़ता है कि जाकेर नाय का कुछ साल पहले जिक्र हुआ था जिसके भड़काव भाशनों की वज़ा से बांगला देश में एक हत्याकांड को अंजाम दिया गया था और बड़े पैमाने पर कतले आम मचाया गया था फिर भी इस तरह के जो हैं विबादित बायान देने वाले जो धर्मगुरू हैं वो खुले आम घूमते हैं सोशल मीडिया पर उनके भड़काव भाशन जो हैं वो इसली अवेलेबल होते हैं लोगों को ये एक बड़ी चुनौती होगी अब एजेंसी के सामने कि इस तरह के भड़काव भाशनों को सेंसर किया जाए हटाया जाए सोशल मीडिया से आपको बहुत से देखने को मिल जाएंगे जिसको लेकर के लोग प्रवावित होते हैं और कहने कि जिस तरह के से इस भाशन ने किया अगर भाशन नहीं होता तो कहने कि शब्री जो था वो इससे प्रवावित नहीं होता मौलेक हमारे साथ बने हुए हैं मौलेक अब जो जाच है वो किस दिशा में जाएगे आपने जासे कि बताया के गुजरात एटियस आज प्रेस को भी जानकारी दे सकती है इस हत्याकार्ण के बारे में जाच अब किस दिशा में जा रही है बिल्कुल जिस तरीके से अभी जहांच गुजरात एटियस ने संबाली है आज साम तक कमरगनी उस्मानी को गुजरात एटियस लाया जाएगा उसके बाद उसके पूस्ता की जाएगी कि ये सबीर चोपरा को इम्तियास को या मौलाना जावरावला है उनको पैचानता है कि नहीं पैचानता है दोनों को एक साथ रहकर किस प्रकार से पूरा प्लानिंग किया था ये हत्या के खिलाफ कोई पहले से प्लानिंग की गई थी मौलेक मौलेक आपको रोकना चाहेंगे इस वक्त हमारे पास एक वीडियो आया है इस वीडियो में आप देख सकते हैं पीछे वाली जो बाइक है उसमें बैठे हुए इन दोनों शक्स नहीं हत्या की है किशन की एक का नाम इसमें शबीर है और मौलेक अगर मैं गलत नहीं हूँ तो दूसरे का नाम इम्तियाज आपने बताया है बिल्कुल बिल्कुल जे शबीर और मौलेक इन दोनों का वीडियो हम आपको दिखा रहा हैं सीसी टीवी कैमरे में कैद हुए हैं ये दोनों हत्यारे और मर्डर का मौलाना कनेक्शन निकल कर सामने आया है दिल्ली का मौलाना कमर गनी उसके भड़काओ भाशनों से ये लोग प्रेरित हुए बताये ये भी जा रहा है कि जो पीछे की बाइक पे बैठे हुए दोनों नजर आ रहा हैं शक्स यहीं वो दो लोग हैं जिन्होंने किशन नाम के युवक की हत्या की एक विवादित सोचल मीडिया पोस्ट को लेकर हत्या की गई और इस मामले में जबकि एफ आयार दर्ज की गई थी उसके खिलाफ क गोलिया ली और किशन की गोली मारकर के हत्या कर दी ब्लैक कलर की एक बाइक जिस पर बैठे हुए दोनों हत्यारे नजर आ रहे हैं गुजरात एटीस मामले की जाच कर रही है गुजरात में धुंदका शहर में हुए इस हत्याकांड के तार अब दिल्ली तक जुड़ चुक पर ये मामला काफी संगीन है क्योंकि अब इसके तारत त्रिपुरा से भी जुड़े हुए हैं त्रिपुरा में यूए पी दर्ज हुआ था मौलाना कमर गनी के उपर और अब उसका रुक उसका कनेक्शन निकल के सामने आया है गुजरात के धुंदका शहर में हुए इस हत नजर आ रहा हैं आपको CCTV फुटेज दिन्यूस के हाथ लगा है और हम आपके सामने पेश कर रहे हैं फेस्बुक पर अबद्र टिपणी की आरोक में हत्या की गई पूरी तरह से रेडिकलाइज थे ये दोनों युवक और कमर गनी के भढ़काव भाशनों से काफी प्रेरित इसे में सवाल ये उठता है कि जब कमर गनी के वीडियो भढ़काव वीडियो सोचल मीडिया पर कैसे उपलब्द थे जिसमें वो लोगों को हत्या करने के लिए उकसाता हुआ नजर आ रहा है और हमारे साथ है नीराज गौर भी बने हुए है नीराज इस मामले में और क्या कुछ गिरफ्तारियां हो सकती हैं क्या कुछ जानकारी मिल रही है बिल्कुल मैं आपको चिंदर बताओं कि जिस तरीके से इस पूरी हट्चा की वारदाप को अंजाम जा गया है तो पूरा सीजिटी भी अगर आप देखता रहे होंगे तो इसको देखकर ऐसा लगता है कि कहिने के इस साजिश को कई दिनों से रचा जा रहा था इसकी पकाइदा पूरी रहकी की गई थी कोंकि जिस तरीके से किश्र वरवाट कहां पर जाता है कहां पर आता है किस वक्त वो बाइट से निकलता है जैसे बाइस पर पैरिडिंग और बताया जा रही कि जो कि गुजरत ETS के सौर्सिस थैं और भी लोग शामिल है उनसे भी उनको भी ग्रफटार किया जाएगा उनसे भी पुछाज की जाएगी को कि ये पिछले कई दिनों से इसको अंजाम देने की जो प्लानिंग थी वो रचीड आ रही थी तो कि जिस सरी के से इसका जो कनेक्शन है वो बिल्ली तत्रोंचा है तो कहने के इस मामले में और भी लोग हैं जो की गुजरात के इटेंस के निशानाने पर हो सबते हैं बहुत शुक्रिया नीरज और मॉले का आपका इस खबर पर जोड़ने के लिए हमें अपडेट देने के लिए गुजरात के तारापूर से हमारे संवादाता बुरहान पठान की इसे खबर से जोड़ी हुई रिपोर्ट देखिए पुजरात के धंदुका में मालधारी युवक की हत्या को लेके लोगों में काफी आकरोस देखने को मिल रहा है आनन जी लेके तारापूर में भी हिंदू संगठ हलो द्वारा तारापूर बंद का आहवान किया था इस आहवान पर तारापूर के व्यापारियों ने अपने दुकाने बंद रखिये यहाँ पर देखा जाये तो सभी दुकाने बंद है लोगों ने व्यापारियों ने अपने दुकाने बंद रखकर मालधारी युवक की हत्या को लेकर अपना विरोध जताया है यहां पे देखने को मिले तो यहां पे जो व्यापारी है उन लोगों ने बंद रखी है लेकिन कुछ मिला जूला असर पढ़ रहा है यहां पे कुछ दुकाने खुली है और कुछ दुकाने बंद रखी है ज्यादा तर हिंदु सित्र के जो लो व्यापारी है उन लोगों ने कर दोगाने बंद रखी और कि दूगाने खुली रही है यहां पर देखने को मिले तो ज्यादा तर दूगाने बंद आहने देशेगे यहां पर जो तारापुर बंद का आवान किया तो नकाता हो सफलता टिकाई देर यह बंद प्थान जीमिडिया आणद Hm प्र्सथ्य व्यूस्ट आप अवेलेवलेश्द पूंगलेश्ट आप सब्सक्षार्इ नाच्ट